दोस्तों इसके वर्किंग के उपर भी बहुत जल्द वीडियो आने वाला है जिसके अंदर हम लोग स्केमेटिक डायग्राम को सही तरीके से समझेंगे और जब आप पावर सप्लाई को बना लोगे तो कैसे आपको इसको कैलिब्रेट करना है क्यूंकि काफी सारे यूजर को एक कम्प्लेन आ रहा है कि वो लोग इसको कैलिब्रेट नहीं कर पा रहे हैं जैसे किसी को 2 एमपेर के लिए लिमिटेड करना है किसी को 3 एमपेर के लिए लिमिटेड करना है किसी को इस पावर सप्लाई से 10 एमपेर का करेंट चाहिए तो इन सभी का जो सोल्यूशन है वो क किसी एक वीडियो में मैं दे दूँगा